Hello and welcome to Learn with Hema's class. My dear students, आज हम करने वाले हैं स्टैंडर्ड 9 का English सब्जेक्ट और उसका थर्ड यूनिट का फोर्थ चैप्टर 3.4 How the First Letter Was Written. इसे लिखा है रुडयार्ड किपलिंग ने। ये एक नियोलिथिक स्टोन एज मैन की स्टोरी है, इमेजिनरी स्टोरी है, इसका हमारे रियल लाइफ से कुछ लेना देना नहीं है। ये हमें बताते हैं कि किस तरह से कम्युनिकेशन गैप जब होता है दो ट्राइब्स के बीच में, यानी जब उन्हें लिखना नहीं आता है, लिखना पढ़ना नहीं आता है, एक दूसरे की भाषा नहीं समझती है, तो वो अपने मैसेज कैसे कन्वे करते हैं और उस दौरान में जो फनी सिचुएशन सीन क्रिएट हुआ है उसमें सामने वाले ने क्या मैसेज समझा और वो क्या कन्वे करने गया और, और सामने वाले ने क्या मैसेज समझा है। यही बहुत ही कंफ्यूजिंग है लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ये पूरा चैप्टर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, साथ ही साथ इसके question answers आप देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और, अ, एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हमेशा से मेरी रहती है कि अगर आप मेरे चैनल के लिए नए हैं, that is Learn With Hema के लिए नए हैं, तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए Learn With Hema को, ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस और उनके अपडेट्स आते रहे। और साथ ही साथ अगर आपके स्टैंडर्ड का कोई वीडियो नहीं है, किसी और स्टैंडर्ड का है, तो प्लीज़ उस स्टैंडर्ड के बच्चे के साथ वो वीडियो ज़रूर से शेयर कीजिए। और अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक बटन हिट करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं how the first letter was written. Once upon a most early time was a Neolithic man, and he lived cavely in a cave, and he wore very few clothes, and he couldn't read, and he couldn't write, and he didn't want to, and except when he was hungry, he was happy. अब ये देखो, बहुत थोड़ा सा कंफ्यूजिंग स्टार्ट में ही आपको लग रहा है कि, लेकिन बहुत इजी है समझने में कि एक बार बहुत अर्ली टाइम की बात अगर हम करते हैं, बहुत ही अर्ली टाइम, that is जब स्टोन एज मैन की हम बात करते हैं, आपने फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड में स्टोन एज मैन के बारे में पढ़ा है, तो जब वो स्टोन एज मैन था तो स्टोन एज मैन का जो लेटर पार्ट है उसे हम नियोलिथिक मैन कहते हैं। नियोलिथिक मैन जब वो स्टोन टूल्स वगैरह बनाने लग गए थे, तो नियोलिथिक मैन जब वो रहता था वो एक केव में रहता था, केविली मतलब अपने में ही खुश था। He used to live cavely in a cave, cave में रहता था, बहुत कम कपड़े पहनता था, जितने जरूरत होते थे उतने ही कपड़े पहनता था, और उसे लिखना और पढ़ना नहीं आता था और वो चाहता भी नहीं था लिखना पढ़ना। और सिर्फ जब उसे भूख लगती थी तब वो बेचैन होता था, बाकी सभी टाइम वो एकदम खुश रहता था। यानी कि except when he was hungry, सिर्फ जब भूख लगती थी तभी वो बेचैन रहता था, बाकी वो एकदम खुश रहता था। He was quite happy. His name was Tegumai Bopsulai and that means man who does not put his foot forward in a hurry. और उस आदमी का नाम क्या था, उस नियोलिथिक मैन का नाम क्या था जिसकी हम स्टोरी यहाँ करने वाले हैं, उसका नाम था तेगुमाई बोप्सुलाई। तेगुमाई बोप्सुलाई का मतलब क्या है वो यहाँ बताया है।
वो आदमी जो घाई घाई में अपना पैर आगे नहीं रखता है। तो कोई भी आदमी जब घाई नहीं करता है कोई काम करने की तो उसका मतलब क्या होता है कि वो पेशेंट है, पेशेंस के साथ काम करता है। ओके, संभल संभल कर काम करता है, तो ही is very patience. तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन है कि one word for the meaning of each of the names. तो तेगुमाई बोप्सुलाई के लिए हम, तेंगुमाई बोप्सुलाई के लिए हम यूज कर सकते हैं patient, P A T I E N T. वैसे तो ये answers मैं आपको दूंगी डिस्क्रिप्शन box में, आप वहां भी देख सकते हो। तो उसका नाम जो था तेगुमाई बोप्सुलाई था, और जिसका मतलब था man who does not put his foot forward in a hurry, यानी जो आदमी कोई घाई नहीं करता है किसी काम में भी। But we O best beloved, but we यानी वो हमें कह रहा है, रुडयार्ड किपलिंग जो है हमें, जो स्टोरी जिन्हें सुना रहा है, यंग बॉयज एंड गर्ल्स जिनको स्टोरी वो सुना रहा है, तो वो हमें एड्रेस कर रहा है और हमें बोल रहा है ओ बेस्ट बिलविड, यानी हमारे लिए बेस्ट बिलविड उसने वर्ड यूज किया है रुडयार्ड किपलिंग ने। Will call him तेगुमाई, तो हम उस तेगुमाई बोप्सुलाई को हम तेगुमाई कहेंगे फॉर शॉर्ट। शॉर्ट नेम से हम सभी एक दूसरे को बुलाते हैं कई बार। And his wife's name was Teshumai Tewindrow, और उसकी जो वाइफ थी तेगुमाई बोप्सुलाई की, उसकी वाइफ का नाम था टेगुमाई टे, सॉरी टेशुमाई टेविंड्रो। टेशुमाई टेविंड्रो का मतलब क्या था? And that means lady who asks a very many questions, मतलब वो लेडी जो बहुत सारे सवाल करती है। अब जो बहुत सारे सवाल कौन करता है? जो बहुत ही क्यूरियस रहता है, बहुत ही इंक्विसिटिव रहता है। तो यहाँ पे उसके लिए वन नेम जो अगर हम देना चाहे तेशुमाई टेविंड्रो के लिए, तो वो वन नेम आप इंक्विसिटिव भी लिख सकते हो या क्यूरियस भी लिख सकते हो। तो टेशुमाई टेविंड्रो का जिसको ऐसे डिस्क्राइब किया गया है, lady who asks very many questions, but we O best beloved, यानी कि हम जो सुनने वाले हैं, स्टोरी सुनने वाले हैं, उनके लिए बेस्ट बिलविड यूज किया है word. Will call her Teshumai, मतलब हम उसके वाइफ को टेशुमाई कहेंगे, टेगुमाई की वाइफ को टेशुमाई कहेंगे for short. And his little girl daughter's name was Tefimai Metalumai, और उसकी उनकी जो बेटी थी, छोटी बेटी, आ, मतलब एक ही बेटी थी, उसका नाम था Tefimai Metalumai. Tefimai Metalumai, and that means small person without any manners who ought to be spanked. मतलब उसका मतलब क्या होता है कि वो एक छोटा बच्चा आदमी जो भी है, जिसके पास कोई मैनर्स ही नहीं है, और उसे एक चाटा देना चाहिए। स्पैंक्ड मतलब should hit hard with something flat. और इसके लिए क्या नाम देंगे टेफीमाई मेटुलमाई का, मतलब विदाउट एनी मैनर्स, मतलब हम क्या कह सकते हैं, नॉटी।
And she was Tegumai Bopsulai's best beloved and her own mummy's best beloved, and she was not spanked half as much as was good for her, and they were all three very happy. और यहाँ पे जैसे अभी ऑथर ने तो कहा है कि मैं तो उसे टेफी बुलाऊँगा, और वो जो है टेगुमाई बॉप्सुलाई की बेस्ट बिलविड यानी कि सबसे प्यारी, और उसकी मम्मी की भी बेस्ट बिलविड यानी कि उनकी मम्मी पापा की दोनों की सबसे प्यारी थी, और उसे जितना डांटना या मारना चाहिए था उसका आधा भी उसके साथ नहीं ट्रीट करते थे उसको, मतलब बहुत ही प्यार से रखते थे, इसीलिए वो शायद इतनी बिगड़ गई थी। As much as was good for her, मतलब जितना उसके लिए अच्छा है उतना उसको बिल्कुल भी डांट फटकार नहीं मिलती थी, मतलब वो बिल्कुल बिगड़ी हुई थी। And they all three were very happy, और वो तीनों के तीनों टेगुमाई, टेशुमाई एंड टेफीमाई, ये तीनों के तीनों बहुत खुश थे। नाउ अटेंड एंड लिसन, मतलब अब जो है रुडयार्ड किपलिंग जो कह रहे हैं कि अभी तो उन्होंने सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे दिया है कि उसके स्टोरी में ये तीन कैरेक्टर्स हैं। अब वो कहते हैं कि अब अटेंड करो ये लेसन और सुनो, मतलब ये स्टोरी मेरी सुनो। One day, Tegumai Bopsulai went down through the beaver swamp to the Wagai River to spear carp fish for dinner, and Teffy went too. एक दिन की बात है कि टेगुमाई बॉप्सुलाई जो है वो बीवर स्वैम्प से होते हुए वागाई रिवर गए। बीवर एक टाइप का एनिमल है, रेट लाइक दिखने जैसा, और स्वैम्प मतलब दलदल, कीचड़ हम कह सकते हैं, ऐसा कीचड़ जहाँ पर बहुत सारे ये बीवर्स हैं। और वहाँ से होते हुए, यानी कि टेगुमाई बॉप्सुलाई कहाँ से होते हुए, बीवर स्वैम्प से होते हुए कहाँ गए, वागाई रिवर। रिवर का नाम है वागाई। वहाँ क्यों गए थे? मछलियाँ पकड़ने के लिए। किस लिए? डिनर के लिए। मछलियाँ डिनर के लिए उनको पकड़नी थी, डिनर खाने के लिए। और टेफी भी उसके साथ में गई थी। Tegumai spear was made of wood with shark's teeth at the end. और टेगुमाई का जो स्पीयर था, स्पीयर यानी भाला जिससे वो मछलियाँ पकड़ने वाला था, वो वुड का बना हुआ था, और उस वुड पे आगे जो एक, अम, धार वाली चीज जो लगी थी वो था शार्क, शार्क्स टीथ। शार्क एक वाटर एनिमल है बड़ा, हम सभी को पता है, उसके दांत, उसका दांत लगाया हुआ था उस वुडन स्टिक के ऊपर, स्पीयर के ऊपर। And before he had caught any fish at all, he accidentally broke it clean across by jabbing it down too hard on the bottom of the river. और इससे पहले कि वो कुछ मछलियाँ पकड़ पाते थे, एक्सीडेंटली यानी कि भूल से उनके हाथ से, टेगुमाई के हाथ से ये, अ, जो भाला था वो टूट गया। कैसे टूट गया? उन्होंने कोशिश की होगी रिवर के अंदर ऐसा भाला डालने की ताकि कोई फिश पकड़े, लेकिन वो भाला जो है वो रिवर के जो बेस होता है, रिवर बेड जो होता है, वहाँ पर बहुत जोर से लगा, जैबिंग मतलब पकड़ने की कोशिश में, मारने की कोशिश में, बहुत ज़ोर से नीचे लगा बॉटम ऑफ द रिवर में और इसके वजह से वो एक्सीडेंटली टूट गया, मतलब गलती से टूट गया, जानबूझ के तोड़ा नहीं। अब they were miles and miles from home and Tegumai had forgotten to bring any extra spears. और ये लोग बहुत मीलों दूर थे अपने घर से, दोनों भी, टेगुमाई और टेफी मीलों दूर थे अपने घर से, और टेगुमाई ने अपने साथ में एक्स्ट्रा स्पीयर नहीं लाया था, एक्स्ट्रा भाला नहीं लाया था। कई बार हम जाते हैं कहीं पर तो एक्स्ट्रा चीजें लेते हैं ताकि एक चीज अगर खराब हो गई तो दूसरी चीज हमें यूज करने में आ सकती है। तो स्पीयर उनके लिए एक हंटिंग का औजार था, हंट जिससे करते थे, तो स्पीयर तो बहुत जरूरी था उस वक्त। तो उस दिन वो नहीं लाया एक्स्ट्रा स्पीयर, जिसके कारण अब देखो आगे क्या स्टोरी होती है। Here's a pretty kettle of fish, here's a pretty kettle of fish मतलब एक बहुत ही बड़ा मेस हो चुका है, मुसीबत आ गई है, सेड टेगुमाई। तो यहाँ पे प्रिटी कैटल ऑफ फिश का मतलब ये नहीं है कि बहुत सारी मछलियाँ हैं, इस फ्रेज का मतलब ये है कि अब हमारे ऊपर मुसीबत आ गई है क्योंकि हमने ये स्पीयर टूट गया है हमारे हाथ से, इसीलिए हम मुश्किल में पड़ गए हैं। It will take me half the day to mend this. और जो स्पीयर उनसे टूट गया था वो कहने लगे हैं टेगुमाई कि अब आधा दिन निकल जाएगा मुझे ये रिपेयर करने में। Mend this means to repair. There's your big black spear at home, said Taffy. Let me run back to the cave and ask mummy to give it me. अब टेफी कहती है कि पापा आपका एक बहुत बड़ा ब्लैक कलर का स्पीयर जो है ना वो घर पे है, मुझे जाने दो, मैं जाती हूँ घर में भाग के और मम्मी को कहती हूँ वो मुझे दे देंगे। It's too far for your little fat legs, said Tegumai. लेकिन टेगुमाई क्या कहते हैं कि तुम्हारे लिए, तुम्हारे छोटे मोटे पैरों के लिए वो बहुत लंबा है cave. Besides you might fall into the beaver swamp and be drowned. और हो सकता है कि जब तुम बीवर स्वैम्प क्रॉस करने जाओ तो तुम उसमें डूब भी जाओ और, अ, तुम उसमें गिर जाओगी और डूब जाओगी। We must make the best of a bad job. और प्लस वो कहते हैं कि अब हमारे साथ जो भी बुरा हुआ है, ये पूरी चीज बुरी बात जो हुई है एक्सीडेंटली हुई है, लेकिन हमें इसका अच्छा उपयोग करना होगा। मेरे पास जो बैग है मैं उसमें से सारी चीजें निकालकर इसको रिपेयर कर दूँगा। He sat down and took out a little leather mendy bag full of reindeer swine, sinews and strips of leather and lumps of beeswax and resin and began to mend the spear. तो अब जो है टेगुमाई जो है वो बैठ गया नीचे और उसने अपना एक छोटा सा लेदर बैग निकाला, लेदर मेंडी बैग यहाँ पे मेंशन्ड है, लेदर मेंडी बैग। ये बैग के लिए एडजेक्टिव यूज हुआ है लेदर मेंडी बैग, मतलब एक तो लेदर का बैग था, चमड़े का बैग था, और मेंडी बैग इसलिए कहा गया है क्योंकि उसमें सारे रिपेयर करने के इंस्ट्रूमेंट्स, टूल्स एंड इक्विपमेंट्स रखे हुए थे।
Full of reindeer sinews, full of reindeer sinews, reindeer sinews मतलब बोन्स बोल सकते हैं जो सुई के जैसा काम करते हैं रेनडियर के। एंड स्ट्रिप्स ऑफ लेदर्स, बहुत सारे स्ट्रिप्स थे, पट्टे थे लेदर के। And lumps of beeswax and resin, और बीज वैक्स के डले भी थे। बीज वैक्स किस लिए काम आता है? चिपकाने में, कोई चीज को चिपकाने में। रेसिन का मतलब भी गम होता है, तो बहुत सारा बीज वैक्स और रेसिन उसके साथ में ले रखा था। And began to mend the spear, और वो ये सारी चीजें उसने निकाल कर जो किया है, स्पेयर को ठीक करना चालू कर दिया, स्पेयर को ठीक करना चालू कर दिया। अब यहाँ पर एक ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि what things were there in the leather Mendy bag, तो हम बता सकते हैं कि that there were reindeer sinews, strips of leather, lumps of beeswax and resin. ये चार चीजें हैं उस मेंडी बैग में, लेदर मेंडी बैग में। स्वैम्प, अ मार्शी लैंड, यहाँ पे मीनिंग दिया हुआ है। And a pretty kettle of fish means a messy situation, यानी कि uh, सब कुछ मेस हो गया है, बिगड़ गया है, काम बिगड़ गया है, उसे कहते हैं messy situation. Taffy sat down too with her toes in the water and her chin in her hand and thought very hard. Then she said, I say, Daddy, it's an awful nuisance that you and I don't know how to write, isn't it? If we did, we could send a message for the new spear. अब टेफी तो वहाँ बैठ गई क्योंकि उसके पापा ने, टेगुमाई ने मना कर दिया कि घर नहीं जाना है क्योंकि तुम हो सकता है बीवर स्वैम्प में डूब जाओ गिर के। तो टेफी तो वहाँ बैठ गई, अपने दोनों पैर उसने रिवर वाटर में पानी में डाल रखे थे और दोनों हाथों के बीच में अपना मुँह रख रखा था। जैसे हम अपना चिन रखते हैं ऐसे आराम से बैठ जाते हैं रिलैक्स होते हुए, बिल्कुल वैसे उसने रख रखा था अपना मुँह अपने दोनों हाथों के बीच। और बहुत जोर जोर से वो सोच रही थी कि क्या करे क्या करे। और फिर उसने अपने पापा से कहा कि कितनी बेकार बात है ना ये कि हमको और आपको और मुझे किसी को भी लिखना नहीं आता है, क्योंकि अगर हमें लिखना आता था तो आज हम एक मैसेज भेज सकते थे ना नए स्पीयर के लिए किसी के साथ में, तो हमको नया स्पीयर मिल जाता था, आपको इतना रिपेयर करने बैठना नहीं पड़ता था। तो ऑफुल का मतलब होता है स्ट्रेंज और न्यूसेंस का मतलब होता है क्रिएटिंग और कॉजिंग डिस्टर्बेंसेस। तो मतलब क्योंकि उन्हें लिखना नहीं आता है तो कितना डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गया, अभी हम किसी के साथ मैसेज भी नहीं पहुँचा सकते नए स्पीयर को लाने के लिए। तो that is what Taffy wanted to know कि उनको लिखना पढ़ना क्यों नहीं आता है, अगर लिखना आता होता तो वो मैसेज भिजवा सकते थे। Just then a stranger man came along the river, और उसी वक्त एक स्ट्रेंजर मैन जो है उस रिवर के पास में आया। But he belong to a far tribe the Tewaras and he did not understand one word of Tegumai's language. लेकिन ये जो स्ट्रेंजर मैन था, ये जो टेगुमाई और टेफी जिस ट्राइब के थे उस ट्राइब का नहीं था, ये कहीं और दूर रहता था इनसे, और ये जो है टेवारा ट्राइब का था। The tribe which is mentioned over here is Tewara tribe of this stranger man. और उस टेवारा ट्राइब का ये आदमी था और उस आदमी को टेफी और टेगुमाई की लैंग्वेज जो है बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही थी। मतलब टेफी जो भी कह रही थी वो उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था।
वो तो वहीं पर बैंक के किनारे पे खड़ा था और टेफी को देखकर स्माइल कर रहा था। क्यों स्माइल कर रहा था? He stood on the bank and smiled at Taffy. Why he smiled at Taffy? Because he had a little girl daughter of his own at home, क्योंकि उसके खुद के घर में उसकी खुद की एक उतनी ही छोटी डॉटर है, इसीलिए उसने टेफी को देखकर स्माइल किया। ये एक आंसर में आ सकता है जब पैसेज आता है तो। Why did the, uh, stranger man smiled at Taffy? Because he had a little girl daughter of his own at home. अब Tegumai drew a hank of deer sinews from his mending bag and began to mend his spear. अब ये तो टेफी को देखकर तो स्माइल कर रहा है, उधर जो टेगुमाई है वो बैठा है और उसने क्या किया, उस जो मेंडी बैग है उसमें से एक हैंक ऑफ डियर सिन्यूज निकाला। हैंक, हैंक का मतलब है loosely tied bundle of strings, या फिर आप कॉइल या स्किन ऑफ वुल कह सकते हैं, या हेयर, बाल भी कह सकते हैं। जो जैसे हम धागा थ्रेड यूज होता है वैसे ये हैंक है जो सीने के लिए हम यूज करते हैं धागा। तो हैंक ऑफ डियर सिन्यूज, तो डियर के बोन से बने हुए जो धागे थे वो उसने अपने मेंडी बैग में से निकाला और अपने स्पीयर को मेंड करने लगा, यानी रिपेयर करने लग गया। Come here said Taffy, do you know where my mummy lives? And the stranger man said, hmm? अब वो स्ट्रेंजर मैन को क्या कहती है टेफी, इधर आओ, क्या तुम्हें पता है मेरी मम्मी कहाँ रहती है? अब जैसे ही टेफी ने ये क्वेश्चन किया, स्ट्रेंजर मैन बेचारा क्या बोलेगा, अम, मतलब उसे पता ही नहीं वो क्या बोल रही है, उसे समझ में नहीं आ रहा है ना स्ट्रेंजर मैन को, इनकी भाषा नहीं पता है, तो उसने सिर्फ अ किया। Silly, said Taffy, and she stamped her foot because she saw a shoal of very big carp going up the river just when her daddy couldn't use his spear. Silly, Taffy जोर से बोलती है, अरे यार क्या मुसीबत है या क्या बकवास है, और अपना फुट भी स्टैम्प करती है, मतलब जोर से अपना पैर पटक रही है। क्यों पटक रही है? क्योंकि उसी वक्त उसने रिवर में a shoal of very big carp देखा, मतलब शोल ऑफ कार्प, मतलब ये शोल वर्ड जो है कलेक्टिव नाउन है फिश के लिए। शोल भी यूज कर सकते हैं, स्कूल भी यूज कर सकते हैं फिश के लिए, कलेक्टिव नाउन। तो ये एक सेंटेंस में do as directed में आपको नॉर्मली पूछा जाता है, find out the collective noun from this passage. तो shoal of very big carp fish, uh, going up the river. तो शोल बहुत सारा फिश उसको दिखा कि ऊपर की तरफ जा रहे थे रिवर में से, और वो भी उसी वक्त जब उसके डैडी जो है वो स्पीयर मेंड कर रहे थे और उनके पास कोई स्पीयर नहीं थी, क्योंकि आए तो वो थे कार्प फिश पकड़ने के लिए और फिश पकड़ नहीं पा रहे हैं, और बहुत सारी फिश वहाँ से रिवर से निकली है उस वक्त। Don't bother grown ups, said Tegumai, so busy with his spear mending that he did not turn around. अब तेगुमाई वहाँ बैठा है लेकिन उसको सुनाई तो दे रहा है ना, अ, टेफी किससे बात कर रही है। तो उसने क्या कहा टेगुमाई ने कि तुम बड़ों को परेशान मत करो, डोंट बॉदर ग्रोन अप्स, जो दूसरे बड़े लोग हैं उनको परेशान मत करो। और वो अपना काम ही कर रहा है, उसने तो टर्न भी नहीं किया देखने के लिए कि कौन है स्ट्रेंजर वहाँ पे, और वो अपना स्पीयर मेंडिंग का काम कर रहा है, मतलब रिपेयरिंग का काम कर रहा है।
I aren't said Taffy तो टेफी कहती है मैं नहीं किसी को परेशान कर रही हूँ, I am not bothering anyone. अब देखो वो क्या बोलती है, I only want him to do what I want him to do and he won't understand. मतलब मैं सिर्फ उससे यही करवाना चाहती हूँ जो मैं करवाना चाहती हूँ और उसे कुछ समझ नहीं आ रहा है। यानी क्या वो ही जो करवाना चाहती है वही तो वो करवाना चाहती है, तो दो बार रिपीट हो रहा है, तो it's a comedy thing. Then don't bother me said Tegumai. तो टेगुमाई बोलते हैं तो ठीक है फिर मुझे परेशान मत करो, मुझे बिल्कुल बॉदर मत करना। And he went on pulling and straining at the deer sinews with his mouth full of loose ends. और फिर वो जो है अपने मेंडिंग के काम में लग गया, रिपेयरिंग के, जैसे उसके मुँह में धागे थे जगह जगह पे उसने पकड़ रखे थे धागों को, और डियर सिन्यूज तो उसके हाथ में थे ही, बोन्स वगैरह, और वो सिलाई कर रहा था यहाँ से वहाँ से लूज एंड जो भी निकल रहा है मुँह में पकड़ रहा है और फिर कर रहा है सिलाई। The stranger man, a genuine Tewara he was, sat down on the grass and Taffy showed him what her daddy was doing. अब वो जो स्ट्रेंजर मैन था, जो कि ऑफकोर्स एक जेन्युइन टेवारा था, टेवारा अ ट्राइब, और वो वहीं पर ग्रास पे बैठ गया रिवर के पास में, और टेफी ने, टेफी जो है उस स्ट्रेंजर मैन को बता रही है कि उसके डैडी क्या कर रहे हैं। The stranger man thought this is a very wonderful child. और ये स्ट्रेंजर मैन तो सोच रहा है कि अरे ये तो कितना वंडरफुल चाइल्ड है ये। She stamps her foot at me, मैं अपना पैर पटक रही है मुझे देखकर। एंड she makes faces, और तरह तरह के फेसेस बना रही है। She must be the daughter of that noble chief who is so great that he won't take any notice of me. ये पक्का उस जो नोबल चीफ है उसकी डॉटर होगी, जो बिल्कुल भी मेरे ऊपर ध्यान नहीं दिया जिसने कि कोई है यहाँ पर या नहीं है। So he smiled more politely than ever. तो वो और ज्यादा अच्छे से स्माइल करने लग गया, और ज्यादा अच्छे से, जैसे मानो कि वो बहुत ही नोबल आदमी है, वो टेवारा, वो जो, अम, टेगुमाई है बहुत ही नोबल है, और इसीलिए वो बहुत अच्छे से और अच्छे से स्माइल कर रहा है। Now said Taffy, I want you to go to my mummy because your legs are longer than mine and you won't fall into the beaver swamp, and ask for daddy's other spear, the one with the black handle that hangs over our fireplace. अब वो क्या बोल रही है टेफी उस स्ट्रेंजर को कि सुनो, मैं चाहती हूँ कि तुम जाओ मेरे मम्मी के पास में, क्योंकि तुम्हारे पैर लंबे हैं, मुझसे लंबे हैं, मेरे पैरों से तो लंबे हैं, एंड तुम उस बीवर स्वैम्प में नहीं गिरोगे और तुम ड्राउन भी नहीं होगे, क्योंकि मैं तो गिर जाऊँगी, छोटी हूँ इसके लिए, लेकिन तुम नहीं गिरोगे। और जब मेरी मम्मी के पास जाओगे तो वहाँ पर उनको बोलना कि डैडी का जो दूसरा स्पीयर है वो उनको दे दो। कौन सा नया वाला स्पीयर वो भी बता रही है वो, जिसका ब्लैक हैंडल है और जो फायर प्लेस के ऊपर हैंग हो रखा है, वहाँ पर उसको टंगा रखा है, वो वाला स्पीयर आपको लेकर आना है।
The stranger man thought this is a very very wonderful child. अब स्ट्रेंजर मैन को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी वो सोच रहा है कि ये तो बहुत ही बहुत ही वंडरफुल चाइल्ड है। She waves her arms and shouts at me. वो अपना हाथ मुझे दिखा रही है, वेव्स वेव कर रही है मुझे देखकर अपना हाथ, और मुझ पर चिल्ला भी रही है, जोर जोर से मुझे बोल भी रही है कुछ। But I don't understand a word of what she says. लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है वो क्या बोल रही है। But if I don't do what she wants, I greatly fear that that haughty chief, man who turns his back on callers, will be angry. He got up and twisted a big flat piece of bark off a birch tree and gave it to Taffy. अब जो है वो स्ट्रेंजर मैन जो क्या सोच रहा है कि अगर मैंने वो नहीं किया जो ये लड़की चाहती है तो मुझे ऐसा डर है कि वो जो चीफ वहाँ बैठा है जिसने अपना बैक कर रखा है मेरी तरफ, वो गुस्सा हो जाएगा। और तो स्ट्रेंजर मैन ने क्या सोचा कि वो आदमी गुस्सा हो जाएगा ना, इसलिए स्ट्रेंजर मैन ने क्या किया, वो उठा वहाँ से और उसने एक बर्च ट्री का बार्क यानी कि ट्री का छिलका बड़ा सा व्हाइट कलर का वो तोड़ के निकाला और उसने टेफी को दिया। अब उसने ये छिलका क्यों दिया, ट्री का छिलका टेफी को निकाल कर? He did this best beloved, best beloved हमारे लिए यूज किया है यंग स्टूडेंट्स के लिए, to show that his heart was as white as the birch bark and he meant no harm. तो उसने ये बर्च बार्क इसलिए दिया टेफी को ये बताने के लिए कि उसका हार्ट भी बिल्कुल ऐसा ही है वाइट, और वो कोई भी हार्म नहीं पहुंचाएगा टेफी को या उसके फादर को। But Taffy didn't quite understand. लेकिन उसकी बात, टेवारा की बात तो टेफी को समझ में नहीं आई। जैसे टेफी की बात जो है टेवारा को समझ में नहीं आ रही है, वैसे ही टेवारा की बात टेफी को समझ में नहीं आ रही है। ओ सेड she, तो अब टेफी क्या कह रही है, ओ now I see you want my mummy's living address. अब देखो बात क्या है और क्या समझी जा रही है। तो टेफी कहती कि ओ अब मुझे पता चला तुमको मेरे मम्मी का एड्रेस चाहिए जहाँ वो रहती है। यहाँ दिखा लिविंग एड्रेस, मतलब जहाँ वो रहती है। Of course I can't write but I can draw pictures. तो टेफी कहती है कि ऑफ कोर्स मैं लिख नहीं सकती, तो क्या हुआ, मैं पिक्चर्स तो ड्रॉ कर सकती हूँ। If I have anything sharp to scratch with, अगर मेरे को कोई शार्प चीज मिल जाए जिससे मैं स्क्रैच कर सकूँ, यानी खरोच खरोच के ड्रॉ कर सकूँ, खरोच के कोई चीज को ड्रॉ कर सकूँ तो अच्छा होगा। Please lend me the shark's tooth of your necklace. अब देखो यहाँ पे ये नेकलेस का फोटो दिया हुआ है और ये जो बीच में है वो शार्क का टूथ है और ये सारे बीड्स हैं और ये वो टेवारा के गले में था। तो ये कहती है कि मुझे वो तुम्हारा शार्क टूथ दे दो तुम्हारे नेकलेस में का।
The stranger man and he was a Tewara. अब बार बार हमें ये बता रहे हैं the stranger man and he was a Tewara, मतलब from which tribe the stranger man was? The stranger man was from a Tewara tribe. He didn't say anything, उसने कुछ भी नहीं कहा। जब टेफी ने मांगा ना मुझे तुम्हारा शार्क्स टूथ दो, तो उसने कुछ भी नहीं कहा। तो टेफी को लगा होगा कि उसने परमिशन दे दी है मुझे अपने आप निकालने के लिए। So Taffy put up her little hand and pulled at the beautiful bead and seed and shark tooth necklace round his neck. तो टेफी ने क्या किया, वो थोड़ी सी जंप की उसने और वो जो नेकलेस में जो बीड्स और शार्क टूथ है वो उसने निकाला उसके गले से। हाँ, the stranger man and he was a Tewara thought this is a very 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 wonderful child. तो ये जो स्ट्रेंजर मैन था और and he was a Tewara, उसने सोचा कि अरे ये तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही वंडरफुल है child. The shark's tooth was, the shark's tooth on my necklace is a magic shark's tooth. ये जो शार्क टूथ मेरे नेकलेस में है ये तो एक मैजिकल शार्क टूथ है। And I was always told that if anybody touched it without my leave they would immediately swell up और बर्स्ट। और मुझे हमेशा से यही कहा गया है कि अगर किसी ने भी मेरे परमिशन के बिना ये शार्क टूथ मेरे गले से निकाला तो वो आदमी उसी वक्त फूल कर बर्स्ट हो जाएगा। But this child doesn't swell up और बर्स्ट। और ये चाइल्ड तो इतनी वंडरफुल है कि वो स्वेल भी नहीं हो रही है, फूल भी नहीं है और बर्स्ट भी नहीं हो रही है। एंड that important chief, और वो जो इंपॉर्टेंट आदमी वहाँ बैठा है, man who attends strictly to his business, जो सिर्फ अपने काम से मतलब रख रहा है, who has not yet taken any notice of me at all, जिसने बिल्कुल मेरे तरफ ध्यान नहीं दिया है, doesn't seem to be afraid that she will swell up और बर्स्ट। और उनको कोई चिंता ही नहीं है कि उनकी बेटी स्वेल हो जाएगी या बर्स्ट हो जाएगी। I had better be more polite, और अब मुझे और पोलाइट होना पड़ेगा। मतलब वो टेवारा सोच रहा है कि मुझे और पोलाइट होना चाहिए, इतना इंपॉर्टेंट पर्सन वहाँ बैठा है और इतनी इंटेलिजेंट वंडरफुल चाइल्ड है यहाँ पे, तो मैं ऐसे ही तो नहीं रह सकता उनके साथ। I have to be very very polite with them. So he gave Taffy the shark's tooth and she lay down flat on her tummy with her legs in the air like some people on the drawing room floor when they want to draw pictures, and she said, Now I'll draw you some beautiful pictures. तो अब टेफी को तो उसने शार्क्स टूथ दे दिया। अब टेफी क्या हो गई, वो नीचे ऐसे लेट गई जमीन पे पेट के बल पे, और उसने पैर अपने ऊपर लटका लिए हवा में और वो ड्राइंग कर रही है। जैसे हम नॉर्मली ड्राइंग रूम में हमारे लेटे लेटे उल्टे लेटे लेटे कुछ करते हैं, हमारे पैर ऊपर हवा में लटकते हैं, तो बिल्कुल वैसे ही वो टैफी भी वहाँ बैठ गई और उसने क्या कहा कि अब मैं बहुत ही वंडरफुल ब्यूटीफुल पिक्चर्स ड्रॉ करने वाली हूँ।
और ऊपर से और स्ट्रेंजर मैन को क्या कहती है? You can look over my shoulder, मतलब तुम मेरे कंधों के ऊपर से होकर देख सकते हो मैं क्या ड्रॉ कर रही हूँ। बट you mustn't joggle, लेकिन मुझे बिल्कुल भी तुम हिलाना नहीं, शेक मत करो। First I draw daddy fishing, सबसे पहले मैं डैडी का फोटो बनाऊंगी जो फिशिंग कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम नोट डाउन करेंगे कि कितनी ड्राइंग कर रहे हैं। सबसे पहला क्या है? डैडी फिशिंग, ये आप अंडरलाइन कर सकते हो आपके टेक्स्ट बुक में। It isn't very like him. अब ये टेफी जो है पूरा ड्राइंग बना रही है। अब ये ड्राइंग जो है कैसी बनती है वो एट the end हम देखेंगे। नेक्स्ट पेज पे जब ये आएगा तो मैं आपको बताऊंगी कौन सी चीज कहाँ पर वो बना रही है, तो आप जस्ट ध्यान दीजिए वो क्या क्या कर रही है। तो सबसे पहले तो उसने डैडी को बनाया है फिशिंग करते हुए, ठीक है, first thing. It isn't very like him. अब ऊपर से ये भी कह रही है कि बिल्कुल उनके जैसा तो नहीं है, बट मम्मी will know, लेकिन मम्मी को समझ आ जाएगा कि ये डैडी है। Because I have drawn his spear all broken, क्योंकि मैंने ड्रॉ किया है कि उनका स्पीयर जो है टूटा हुआ है, है ना, टूटा हुआ स्पीयर ड्रॉ किया है। तो डैडी के साथ में उसने क्या ड्रॉ किया है? सेकेंड चीज, spear broken. Well now I draw the other spear that he wants. और अब मैं दूसरा स्पीयर ड्रॉ करती हूँ जो उसको चाहिए, मेरे डैडी को चाहिए। मतलब अभी तीसरी चीज उन्होंने एक वो स्पीयर ड्रॉ किया, द ब्लैक हैंडल्ड स्पीयर। उसने कौन सा स्पीयर ड्रॉ किया? ब्लैक हैंडल का। It looks as if it was sticking in the daddy's back. और वो स्पीयर कैसा लग रहा था? एज if वो डैडी के बैक में स्टिक हुआ हुआ हो। But that's because the shark's tooth slipped and this piece of bark isn't big enough. और ऐसा क्यों लग रहा है कि डैडी के बैक पे वो चिपका हुआ है स्पीयर? क्योंकि वो जो शार्क्स टूथ जिससे वो ड्रॉ कर रही है वो स्लिप हो गया और इसे इतना ये जो, अ, बार्क दिया है वो ज्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा है, और इतने छोटे बार्क में ड्रॉ करना इनफ नहीं है इसके लिए। That's the spear. और वो बता भी रही है उसको कि ये स्पीयर है। I want you to fetch, ये वो स्पीयर है जो आपको लेकर आना है, मतलब तुमको लेकर आना है, वो स्ट्रेंजर मैन को बोल रही है। So I draw a picture of me myself splaining to you. Splaining means explaining. तो वो टेफी बोलती है कि अब मैं मेरी पिक्चर भी बनाती हूँ, मैं कि मैं तुम्हें सब एक्सप्लेन कर रही हूँ, तुमको क्या करना है, कहाँ जाना है, कैसे लाना है। तो हमारा फोर्थ पिक्चर यहाँ पे क्या हो गया, टेफी का बना दिया उसने। My hair doesn't stand up like I have drawn, but it's easier to draw that way. अब ऊपर से वो ये भी बोल रही है कि मेरे बाल जो है वो इतने खड़े नहीं हैं जैसे मैंने ड्रॉ किए हैं, बट वो बनाना, ऐसा खड़े खड़े बाल बनाना मेरे लिए इजी है। तो देखो क्या ड्राइंग कर रही है और वो इसको एक्सप्लेन कर रही है जिसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। Now I draw you, I think you very nice really, but I can't make you pretty in the picture, so you mustn't be offended. Are you offended? अब वो बोलती है कि अब मैं तुम्हें ड्रॉ करूंगी, यानी कि फिफ्थ पिक्चर हमारा हो गया। क्या हो गया फिफ्थ पिक्चर? अब वो स्ट्रेंजर को ड्रॉ करेगी और वो कहती है कि you are really very nice but I cannot draw you so nice in the picture. Hmm, तो तुम गुस्सा मत होना। ऊपर से वो ये भी बोलती है कि तुम गुस्सा मत होना। क्या तुम गुस्सा हो?
अब स्ट्रेंजर मैन को तो बेचारे को कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, लेकिन देखो वो क्या करता है। The stranger man and he was a Tewara smiled. तो स्ट्रेंजर मैन जो कि टेवारा था वो सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहा है, स्माइल कर रहा है। ही थॉट, अब वो क्या सोच रहा है stranger man, there must be a big battle going to be fought somewhere and this extraordinary child who takes my magic shark's tooth but who does not swell up or burst is telling me to call all the great chief's tribe to help him. अब ये स्ट्रेंजर मैन क्या सोच रहा है कि शायद कहीं कोई बहुत बड़ी जंग छिड़ने वाली है, बैटल होने वाला है, लड़ाई होने वाली है, और इसीलिए ये जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी चाइल्ड है जिसने जब मेरा मैजिक शार्क टूथ निकाला तो वो स्वेल भी नहीं हुई और बर्स्ट भी नहीं हुई, और मुझसे कह रही है ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी चाइल्ड कि मैं जाके इस ग्रेट चीफ के जो ट्राइब है, लोग है, उनको हेल्प के लिए बुलाकर लेकर आऊं। ग्रेट चीफ कौन? Tegumai. He is a great chief और he would have noticed me. मतलब वो बहुत ग्रेट है चीफ, नहीं तो उसने मुझे अभी तक नोटिस कर लिया होता था, मुझे देख लिया होता था। तो अब मैं तो यही कहना चाहूंगी कि अगर किसी ने किसी को देखा नहीं तो क्या वो ग्रेट हो गया? Look, said Taffy, drawing very hard and rather scratchily, now I have drawn you and I have put the spear that daddy wants into your hand. तो अब ये टेफी क्या बोलती है, वो बहुत हार्ड ड्राइंग कर रही है, एकदम स्क्रैचिली, एकदम स्क्रैच करते हुए, घच खच खच ऐसे आवाज आ रही है, और वो बोलती है look now I have drawn you, अब मैंने तुमको भी ड्रॉ कर दिया, यानी कि ये sixth picture, and I have put the spear that daddy wants into your hand, और मैंने वो जो स्पीयर जो डैडी को चाहिए वो मैंने तुम्हारे हाथ में ड्रॉ कर दिया है। Just to remind you that you are to bring it, सिर्फ इसलिए मैंने रिमाइंड ये बनाया है तुम्हारे हाथ में वो स्पीयर जो डैडी को चाहिए, ताकि तुमको याद रहे कि तुम्हें वो लाना है। Now I show you how to find my mummy's living address. अब मैं तुमको बताती हूँ कि मेरे मम्मी का लिविंग एड्रेस कैसे पता करना है। You go along till you come to two trees, तुम तब तक जाते रहो जब तक तुमको दो ट्रीज ना मिले। अब those are trees, वो दो ट्रीज और ड्रॉ करती है। And then you go over a hill, that's a hill, और फिर वो वापस से एक हिल भी बनाती है और बता भी रही है that's a हिल, मतलब पिक्चर ड्राइंग करती जा रही है और वो बताती जा रही है कि ये दो ट्रीज है, ये हिल है। And then you come into a beaver swamp all full of beavers, और फिर वो बीवर स्वैम्प ड्रॉ करती है जिसमें सारे बीवर्स ही भरे हुए हैं। I haven't put in all the beavers because I can't draw beavers. अब मैंने सारे बीवर्स तो नहीं डाले हैं क्योंकि मुझे बीवर्स ड्रॉ करना नहीं आता है, टैफी बोलिए, but I have drawn their heads, लेकिन मैंने उन बीवर्स के हेड बना दिए हैं सबके। I and that's all you will see of them when you cross the swamp, क्योंकि तुमको भी सिर्फ उनके हेड ही दिखेंगे जब तुम स्वैम्प क्रॉस करोगे ना, तो तुमको भी पूरे के पूरे बीवर नहीं दिखेंगे, तुमको भी वो स्वैम्प खाली उनके हेड ही दिखेंगे।
Mind you don't fall in, और ध्यान से तुम उसमें गिरना मत। Then our cave is just beyond the beaver swamp, और जो हमारा केव है वो सिर्फ और सिर्फ उस बीवर स्वैम्प के ऊपर है। तो यहाँ पे उसने क्या क्या बना लिया है, ट्रीज बनाया, हिल बनाया, और फिर बाद में लास्ट में क्या बनाया, उनका हिल, उनका केव जहाँ पर ये रहते हैं। It isn't as high as the hills really. अब वो कह रही है कि जितना हाई मैंने ये हिल बनाया है उतना हाई है नहीं, but I can't draw things very small, लेकिन छोटी छोटी चीजें मुझे ड्रॉ करना नहीं आता है। That's my mummy outside, और अपनी मम्मी को भी ड्रॉ करती है वो कि वो मेरी मम्मी है बाहर। She is beautiful, she is the most beautifulest mummy there ever was, but she won't be offended when she sees I have drawn her so plain. अब वो बता रही है कि वो केव के बाहर जो है मेरी मम्मी खड़ी है, वो बहुत ब्यूटीफुल है और सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल मम्मी, ब्यूटीफुलेस्ट मम्मी है जो आज तक मैंने देखी है। एंड वो श-, बिल्कुल गुस्सा नहीं होगी क्योंकि मैंने उसे बहुत ही प्लेन बनाया है। वो है तो बहुत ब्यूटीफुल, लेकिन मैंने उसे बहुत ही प्लेन ड्रॉ किया है, इसलिए वो बिल्कुल गुस्सा नहीं होगी, मुझे पता है। She'll be pleased of me because I can draw. ऊपर से उल्टे वो मुझ पर खुश होगी क्योंकि मैं ड्रॉ कर सकती हूँ। Now in case you forget, I have drawn the spear that daddy wants outside our cave. और अब फिर से वो स्पीयर बना रही है जो डैडी को चाहिए। तो वो वही बोल रही है कि तुम भूलो नहीं, इसके लिए मैं वही स्पीयर वापस से बना रही हूँ केव के बाहर। इट्स इनसाइड रियली, लेकिन एक्चुअली ये स्पीयर जो है केव के अंदर है। But you show the picture to my mummy and she'll give it to you. लेकिन तुम ये पिक्चर मेरी मम्मी को दिखाना और वो तुमको दे देगी ये spear. I have made her holding up her hands because I know she'll be so pleased to see you. और मैंने अपनी मम्मी की फोटो कैसे बनाई है, अपने हाथ ऊपर रखे हुए। और क्यों? क्योंकि वो बहुत प्लीज होगी तुमको देखकर, इसीलिए मैंने हाथ ऊपर करके उनको बनाया है। Isn't it a beautiful picture? अब वो टेफी बोल रही है कि कितना ब्यूटीफुल पिक्चर है, है ना? And do you quite understand और शैल I explain again? और अभी तुमको मैंने इतना सारा ड्रॉ करके बताया है, समझाया है, तुमको समझ में आया है कि मैं वापस से समझाऊं? ऐसा टेफी बोल रही है स्ट्रेंजर मैन को। The stranger man, and he was a Tewara, looked at the picture and nodded very hard. अब स्ट्रेंजर मैन ने पिक्चर की तरफ देखा और बहुत हार्ड वो सोच रहा है और उसने ऐसा सर अपना हिलाया, नॉड किया, yes. He said to himself, if I do not fetch this great chief's tribe to help him, he will be slain by his enemies who are coming up on all sides with spears. अब टेफी ने तो सारे स्पीयर्स इसलिए ड्रॉ किए हैं ताकि वो टेवारा मैन को समझ जाए कि उसको ये स्पीयर लेकर आना है, उसको याद रहे। लेकिन ये टेवारा क्या समझ रहा है वो पिक्चर को देख के कि अगर मैंने इस ग्रेट चीफ यानी कि टेगुमाई ग्रेट चीफ के ट्राइब के लोगों को नहीं बुलाया इसको हेल्प करने के लिए, तो चारों तरफ से सो एनिमीज आ जाएँगे और इनको मार डालेंगे। Slain, slain means kill, cruelly किसी को किल करना, और सभी चारों तरफ से अपने स्पीयर लेकर आ जाएँगे।
तो मतलब टेफ, टेफी ने तो स्पीयर बनाया है आ, इसको बताने के लिए, याद रखने के लिए कि उसको ये स्पीयर लेकर आना है। और लेकिन इस आदमी ने, स्ट्रेंजर मैन ने क्या समझा है कि ये सब एनिमी आ रहे हैं चारों तरफ से स्पीयर लेके मारने के लिए इनको। Now I see why the great chief pretended not to notice me. और अब वो खुद ही समझ के ले रहा है कि अब मुझे समझ में आया कि ये जो ग्रेट चीफ है वो क्यों मुझे नहीं देख रहा है, मुझ पर ध्यान क्यों नहीं दे रहा है। He feared that his enemies were hiding in the bushes and would see him. क्योंकि हो सकता है उसे डर लग रहा हो कि शायद उसके जो दुश्मन है वो यहीं कहीं बुशेस में छुपे हुए हों और वो उसे देख लेंगे। Therefore he turned to me his back. इसीलिए शायद उसने अपना बैक कर रखा है मेरे सामने, मतलब मुझे अपना चेहरा नहीं दिखा रहा है। And let the wise and wonderful child draw the terrible picture showing me his difficulties. और उसने अपने वाइस और वंडरफुल बच्ची को ये मुझे ड्राइंग करके बताने को दे दिया है कि कितने बड़ी मुसीबत में ये लोग फंस गए हैं। तो डेफिनेटली अभी ये देखो पिक्चर है यहाँ पर, मैं आपको बताती हूँ। आ, ये फादर है टेफी का, जिसके ये टूटा हुआ स्पीयर यहाँ लगाया हुआ है। ये एक स्पीयर ब्लैक हैंडल वाला यहाँ पे टेफी ने ड्रॉ किया है। आ, ये भी एक और स्पीयर है जो उसके आर पार गया है। ये एक और स्पीयर है जो इस स्ट्रेंजर मैन के हाथ में है। ये सारा बीवर स्वैम्प है जहां पर आदमी दिख रहे हैं। और ये दो ट्री है, एक और दो ट्री है यहाँ पे। और इसके बाद में ये यहाँ पर हिल है, ये छोटा सा केव है, ये हिल है और ये केव है। और इस केव के बाहर टेफी की मम्मी है। ये यहाँ पर टेफी है जिसके बाल खड़े हुए हैं। और ये एक और स्पीयर उसने बना रखा है यहाँ पे बड़ा सा। तो अब ये पिक्चर देखकर देखो कैसा लग रहा है, ये यहाँ पे पता चलेगा। अभी बहुत मजेदार किस्सा है यहाँ पे। I will away and get help for him from his tribe. अब ये स्ट्रेंजर मैन सोचता है कि मैं अभी का अभी जाता हूँ और इस ट्राइब के हेल्प लेकर आता हूँ उसके ट्राइब से। He did not even ask Taffy the road. उसने तो टेफी को रोड भी नहीं पूछा कि कौन सा रोड है। But raced off into the bushes like the wind. और एकदम हवा के झोंके की तरह फटाफट फटाफट बुशेस के अंदर से निकल गया with the birch bark in his hand. उस बर्च बार्क के साथ में जो टेफी ने ड्रॉ किया था। And Taffy sat down most pleased. और टेफी वहां एकदम खुश होकर बैठी थी कि उसने बहुत बड़ा काम किया है। Now this is the picture that Taffy had drawn for him. अब ये पिक्चर उस टेफी ने ड्रॉ किया है जो मैंने अभी अभी आपको एक्सप्लेन किया है। What have you been doing Taffy? अब उसके पापा आ गए टेगुमाई, वो पूछने लगे तुम क्या कर रही थी इतनी देर तक? Said Tegumai. He has mended his spear and was carefully waving it to and fro. उसने अपना स्पीयर जो है मेंड कर लिया था, यानी रिपेयर कर लिया था, और केयरफुली उसको थोड़ा आजू बाजू में ऐसे हिला के देख रहा था कि कहीं वो लूज तो नहीं है।
It's a little B arrangement of my own. अब टेफी कहती है ये मेरा खुद का बी अरेंजमेंट है, यानी कि आपने तो अरेंजमेंट किया ही, लेकिन मैंने भी बैकअप अरेंज किया है कि अगर ये फिर से टूट गया तो दूसरा स्पीयर आ रहा है हमारे लिए। तो उसने ये ना, नहीं बताया पापा को, खाली इतना ही बोला, बोला है कि it's a little B arrangement of my own daddy dear, said Teffy. If you won't ask me questions you will know all about it in a little time and you will be surprised. और वो कहती है कि अगर आप मुझसे क्वेश्चन नहीं पूछोगे तो थोड़ी ही देर में आपको पता चल जाएगा और आप सरप्राइज हो जाओगे। You don't know how surprised you will be daddy. और ऊपर से ये भी कहती है कि आपको पता भी नहीं है कि आप कितने सरप्राइज हो जाओगे। Promise you will be surprised, और पक्का प्रॉमिस आपको बहुत सरप्राइज मिलेगा। Very well said Tegumai and went on fishing. तो टेगुमाई ने कहा ठीक है कोई बात नहीं, अब चलो फिशिंग करते हैं, और वो फिशिंग करने चले गए। Now the stranger man, did you know that he was a Tewara? Of course हमें पता है कि वो टेवारा है, लेकिन बार बार ये रिपीट किया है चीजों को। तो जो टेवारा था stranger man, hurried away with the pitcher and ran for some miles. वो फटाफट पिक्चर लेके भागा और कुछ माइल्स तक दौड़ता रहा। Till quite by accident he found Teshumai Tewindrow at the door of a cave, talking to some other Neolithic ladies who had come to in a primitive lunch. तो एक्सीडेंटली वो वहाँ पर टेफी के घर तक पहुँच ही गया था, जहाँ पर टेशुमाई टेविंड्रो जो है केव के बाहर खड़ी थी और वो कुछ दूसरी ट्राइबल नियोलिथिक लेडीज के साथ में बातें कर रही थी जो कि उनके घर पे लंच के लिए आए थे, प्रिमिटिव लंच के लिए। Teffy was very like Teshumai, especially about the upper part of the face and the eyes. So the stranger man, always a pure Tewara, smiled politely and handed Teshumai the birch bark. अब जो टेफी जो थी वो बिल्कुल टेशुमाई की तरह दिखती थी, स्पेशली उसका जो upper part of the face था, जैसे कि आँखें, नाक, वो बिल्कुल ही एकदम, अ, टेफी बिल्कुल रिजेंबल करती थी अपनी मम्मी से। तो इसको टेवारा को समझ में आ गया कि हाँ यही उसकी मम्मी होगी। तो उसने और पोलाइटली स्माइल किया और उसने टेशुमाई को वो बर्च बार्क दे दिया जो टेफी ने उसको ड्रॉ करके दिया था। He had run hard so that he panted. अब क्योंकि ये टेवारा इतना जोर से भाग के आया था, तेज भाग कर आया था, इसीलिए वो पैंट कर रहा था। पैंट मतलब हाफ रहा था। सो पैंटेड मीन्स हाफना। And his legs were scratched with brambles, और कांटेदार झाड़ियों की वजह से उसके पैर भी पूरे छिल चुके थे। But he still tried to be polite, लेकिन फिर भी वो एकदम पोलाइट बनने की कोशिश कर रहा था। As soon as Teshumai saw the picture, she screamed like anything and flew at the stranger man. अब जैसे ही टेशुमाई ने ये पिक्चर देखा, वो जोर से चिल्लाई और वो उस स्ट्रेंजर मैन के ऊपर उसने उसको धक्का मार के गिरा दिया नीचे। Flew at the stranger man मतलब अटैक जैसा कर दिया। The other Neolithic ladies at once knocked him down. और जो दूसरे नियोलिथिक लेडीज थे, दूसरे छह और नियोलिथिक लेडीज थे, उन्होंने भी उस आदमी पे, स्ट्रेंजर मैन पे अटैक कर दिया।
And sat on him in a long line of six और सारे के सारे उस आदमी के ऊपर छह के छह एक लाइन से बैठ गए। While Teshumai pulled his hair और टेशुमाई जो है उस टेवारा का बाल खींच रही थी। It's as plain as the nose on the stranger man's face, she said. He has stuck my Tegumai all full of spears and frightened poor Teffy so that her hair stands all on end. And not content with that, he brings me a horrid picture of how it was done. अब देखो यहाँ पे वो क्या समझ रही है टेशुमाई कि it's as plain, मतलब एकदम सिंपल है, यहाँ पर इस ड्राइंग से साफ पता चल रहा है। As the nose on the stranger's man's face, ये जो स्ट्रेंजर मैन का जो नाक है एकदम सीधा साधा सिंपल, एकदम वैसा ही सिंपल ये ड्राइंग है। उसने मेरे टेगुमाई को पूरा स्पीयर स्पीयर से मार दिया है। तो आपने देखा होगा ऊपर टेगुमाई के हाथ में टूटा हुआ स्पीयर है, पीछे दो स्पीयर और है। तो ये बोल रही है कि मेरे टेगुमाई को तो इसने मार दिया और मेरी पुअर टेफी को डरा दिया, इतना डरा दिया कि उसके बाल सीधे खड़े हो गए हैं। And not content with that, और इतने में भी उसको बस नहीं हुआ, सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ, तो वो मुझे लेकर आया है मेरे पास ये पिक्चर लेके, हॉरिड पिक्चर की उसने ये सब कैसे किया है। लुक, वो बता रही है अपने सभी लेडीज को, लुक देखो। She showed the picture to all the Neolithic ladies sitting patiently on the stranger man. उसने वो पिक्चर दिखाया सभी नियोलिथिक लेडीज को जो उस स्ट्रेंजर मैन के ऊपर बैठी थी लाइन से। Here is my Tegumai with his arm broken, मतलब वो बता रहा है कि देखो ये मेरा टेगुमाई है, उसका हाथ टूटा हुआ है। Here is a spear sticking into his back, यहाँ पर एक स्पीयर उसके बैक में भी लगा हुआ है। Here is a man with a spear ready to throw, और एक आदमी और है जिसके हाथ में स्पीयर है जो फेंकना चाह रहा है उसके ऊपर स्पीयर, टेगुमाई के ऊपर। Here is another man throwing a spear from a cave. अब वो केव के बाहर भी स्पीयर बनाया था, तो बोले यहाँ पर एक और आदमी है केव के बाहर जो स्पीयर फेंकना चाहता है। And here are a whole pack of people. Actually वो पीपल किसको बोल रही है, जो टेफी ने जो बीवर्स बनाए थे वो पीपल है। Really but they did look rather like people. Actual में तो बीवर्स बनाए थे लेकिन वो एकदम लोगों की तरह, पीपल की तरह दिख रहे हैं। तो होल पैक ऑफ पीपल यानी कि इतने झुंड में पीपल आ रहे हैं। कमिंग अप बिहाइंड टेगुमाई, टेगुमाई के पीछे आ रहे हैं। इजंट it shocking, कितनी शॉकिंग बात है ये। तो ये एंड हो गया इस स्टोरी का। बेचारा स्ट्रेंजर चाहता था हेल्प करना, लेकिन उल्टा उसी के ऊपर मुसीबत आ गई। तो this is how the first letter was written. ऐसा बताया जा रहा है कि फर्स्ट टाइम, क्योंकि ड्राइंग से कुछ समझ नहीं आ रहा था इसलिए मैसेज बनाने के लिए जरूरी था कुछ ना कुछ तो शुरुआत करनी। तो इसी के साथ ये चैप्टर Explanation मेरा खत्म हुआ है। इसके workshop, warming up exercise, in text question सभी के लिए आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स। आज के लिए इतना ही। स्टे ट्यून्ड, अगले अगले वीडियोस जल्दी आ रहे हैं। आ, तब तक के लिए stay safe, stay secure. Thank you.